क्रिस्पी और चटपटा सा हम लोग पकौड़ा बनाएँगे। इसमें दाल का यूज़ करेंगे हम लोग, चने का दाल और हरे लहसुन का यूज़ करेंगे इसमें। हरा लहसुन मैंने चार लिया है, पूरा पत्ता सहित मैंने लिया है। अदरक मैंने हाफ़ इंच लिया है और चार पाँच मैंने हरे मिर्च। दाल को मैंने रात भर भिगो के छोड़ दिया था, एक कप दाल था मेरा चना का। अब उस सबको मैंने पीस के ले लिया है। अब इसमें नमक और एक हरे लहसुन और धनिया पत्ता भी काट करके इसमें देखिए मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें अजवाइन डालेंगे हम लोग। नमक मैंने इसमें आधा टीस्पून डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और ब्लैक पेपर डालेंगे दरदरा करके एक टीस्पून। और मैंने चार प्याज को काट लिया है, सिंपल सा ही काटा है इसको। काट के हाथ से इस तरह से कर कर के इसको हम लोग अलग कर देंगे इसको। अब सारा दाल और जो मैंने पीस के रखा था इसमें डाल के अच्छे से इसको मिला लेंगे। और इसमें हाफ टी स्पून मैंने हींग भी डाला है। हींग का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से पूरा मिक्स कर देंगे हम इसको। और फिर क्या है, फिर तो पकौड़े बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं, आप लोग को भी पता है। दाल का जब हम लोग पीस के बनाते हैं उसको हम लोग कचरी बोलते हैं। आप लोग पकौड़ा कचरी जो भी बोलते हो, खाने में बहुत अच्छा लगता है। और जब बेसन का पिसा हुआ बनाते हैं उसको हम लोग पकौड़ा बोलते हैं। इस तरह से छोटे-छोटे डाल करके अब इसको हम लोग पलट देंगे। देखिए थोड़ा सा गोल्डन और करेंगे इसको, एकदम क्रिस्पी और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसमें हरे लहसुन का जो स्वाद आता है ना, बहुत अच्छा लगता है खाने में। और एक हरा लहसुन को मैंने काट लिया था और थोड़ा धनिया पत्ता ऐसे भी दिए थे और चार लहसुन को मैंने दाल में ही पीस दिया था। देखिए गोल्डन सा हो गया, कितना अच्छा है ये। इसको हरे चटनी के साथ, सॉस के साथ, टमाटर की चटनी के साथ, जिसके साथ भी खाएंगे गर्मा गर्म, बहुत अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप कभी इस तरह बना करके ट्राई कीजिए, बच्चे लोग को तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब हम लोग प्लेटिंग जैसे भी कीजिए, प्लेटिंग कर करके सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में आपको। बेसन का और दाल पीस के बनाएँगे, दोनों का टेस्ट में बहुत ही अंत, अंतर रहता है। आप दाल पीस करके बनाइए, इस तरह से देखिएगा दोनों के टेस्ट में बहुत अंतर आता है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, उसका भी अपना स्वाद है दोनों का। और इसको आप सॉस में डीप करके खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। मीठा थोड़ा लेना है तो सॉस डालिए, थोड़ा तीखा खाना है तो ग्रीन चटनी के साथ खाइए। इतना दूर देखने के लिए thank you.